हेलो एवरीवन, आज है तेरह फरवरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Bajaj Hindusthan Sugar लिमिटेड के बारे में। देखिए, ये वो कंपनी है जो भैया अपने गन्ना किसानों का भुगतान नहीं कर पाई थी। ये वो कंपनी है जिसके ऊपर बैंकों का कई बड़ा बकाया भी था और बैंक ने इनको एनसीएलटी में धकेला भी था। अभी तक उसकी कोई अपडेट हालांकि आई नहीं है, लेकिन शेयर के क्वार्टरली रिजल्ट्स आ चुके हैं। तेरह रुपए के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा है। तो डेफिनेटली आप आज इस वीडियो में हम बात भी करेंगे कि जो रिजल्ट्स आए हैं वो कैसे हैं और नतीजे के बाद क्या इंपैक्ट देखने को मिल सकता है। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखा जाए तो जैसे ही बाजार खुला था ये लगातार टूट रहा था और जैसे ही इनके नतीजे अनाउंस हुए ये सीधा एक बड़ा शार्प आप देख सकते हैं कि तेजी देखने को मिली, शार्प तेजी। लेकिन ये ना सिर्फ एक आध मिनटों की तेजी थी, वापस ये टूट गया और भैया और नीचे तक के चला गया, धस गया ये। और जो क्लोज भी हुआ है वो अपने दिन के सबसे लोवेस्ट प्राइस पर ही क्लोज हुआ है। और यहाँ पर पिछले एक महीने में अगर आप देखोगे तो पिछले एक महीने में Bajaj Hindusthan Sugar में चौदह प्रतिशत की गिरावट है और वो लगातार टूट रहा है। बीच बीच में देखो थोड़ी बहुत तेजी दिखाता है, फिर टूटता है, फिर थोड़ी बहुत तेजी दिखाई, फिर टूट गया। अगर आप एक साल का भी ग्राफ देख लोगे तो यही पैटर्न है इनका। एक साल में Bajaj Hindusthan Sugar में ग्यारह परसेंट की गिरावट है। इस बीच अगर आप देखो तो बहुत बड़ी तेजी आई, उसके बाद लंबे समय तक ये टूटता रहा, टूटता रहा, टूटता रहा। और ये जो इतनी बड़ी गिरावट आप देख रहे हो ना एक झटके में, ये गिरावट तब थी जब कंपनी को एनसीएलटी में धकेला गया था बैंक्स के कर्जे ना चुकाने की वजह से। इसके अलावा जो गन्ना किसान है, जब जिनसे लोग गन्ना खरीदते हैं भैया शुगर प्रोसेस वगैरह करने के लिए, उनका भी कई सारा बकाया बाकी था और किसानों ने इनके खिलाफ आंदोलन भी किया था। बाद में धीरे धीरे इसी रेंज के आसपास एकदम से भाग गया ये, फिर वापस अभी टूट रहा है। ये जब भागा था तब ये थी कि सर कुछ बातचीत चल रही है, देखते हैं अभी, लेकिन अभी तो कोई आउटकम ठीक से आया नहीं है। नतीजे के ऊपर लौटे हम तो देखो लॉस तो था ही एक्सपेक्टेड कि लॉस ही होगा यहाँ पर। रेवेन्यू एक हज़ार चार सौ तीस करोड़ के आसपास का रहा है, तेरह से चौदह परसेंट का जंप आया है, लेकिन लॉस कम हुए हैं। और यही वजह है कि आज एक दिन में इसने बहुत बड़ी तेजी दिखाई थी, बीच में जैसे नतीजा एक झटके में भाग गया था ये। लॉस तो हुआ है, लॉस हुआ है अट्ठावन करोड़ का, जो पिछले साल इसी क्वार्टर में एक सौ चौंसठ करोड़ के आसपास हुआ करता था। तो जाहिर सी बात है लोगों ने देखा कि अच्छा भैया जो पहले एक सौ पैंसठ करोड़ का लॉस था अब कम हो गया है, तो लोगों ने खरीदारी करना शुरू कर दी, एकदम से ऑर्डर आना शुरू हो गए। बाद में पता चला कि यार कंपनी तो भैया लॉस ही कर रही है ना, वापस टूटना शुरू हो गया ये। और देखो अभी भी खतरा टला नहीं है इसका, ठीक है। तो ये सोच है कि भैया खतरा टल चुका है, अगर आप खरीदारी करते हो तो भैया बहुत बड़े रिस्क में हो आप। यहाँ पर अगर हम नज़र भी करें कंपनी में तो रेवेन्यू में डेफिनेटली तेरह से चौदह परसेंट का जंप है। एक हज़ार चार सौ तीस करोड़ का रेवेन्यू इस बार हुआ है, पिछले साल इसी क्वार्टर में एक हज़ार दो सौ पचपन करोड़ का रेवेन्यू था।
लेकिन मैं उतने अच्छे रिजल्ट्स नहीं मानता हूँ, एवरेज कहूँगा मैं इसको। और जिस तरीके की कंडीशन से ये शेयर गुजर रहा है उसको ध्यान में रखते हुए मैं उतना ज़्यादा बुलिश तो नहीं हूँ यहाँ पर। स्मॉल कैप कंपनी है, 1815 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम देखें तो 69 लाख से भी ज़्यादा का देखने को मिला है। नतीजे अगर आप देखो तो इससे पहले के क्वार्टर में 1323 करोड़ का रेवेन्यू था, इससे पहले जून में 1530 करोड़ का था। तो ऐसा नहीं है कि इस क्वार्टर में कोई, कोई अच्छे आए हैं, देखा जाए तो जून के मुकाबले कम है, ठीक है। इससे पहले भी बीच का एक क्वार्टर था जून का जिसमें 1530 करोड़ के रेवेन्यू थे और 45 करोड़ का ही लॉस था। तो कोई बड़ी तेज़ी तो बाद में हमें देखने को मिली नहीं, मतलब अभी भी कोई सस्टेनेबल देखने को मिली। तो यहाँ पर होता है कि अगर एक क्वार्टर में भले ही लॉस कम आ गया तो कोई गारंटी नहीं है कि अगले क्वार्टर में उससे कम होगा। तो यही एक दिक्कत है इस कंपनी की। बजाज हिंदुस्तान की अगर हम बात करने जाए तो बजाज हिंदुस्तान में सबसे पहले इनके रेवेन्यू को देखें तो लगातार गिर रहे हैं रेवेन्यू। आप देखिए रेवेन्यू पहले अच्छे थे, 6800 करोड़ थे, फिर 6600 करोड़ दो साल तक रहे, बाद में टूट के 5575, अभी 1400 करोड़ 1300 करोड़ के क्वार्टरली रेवेन्यू है। मतलब ये 5500 करोड़ के आसपास ही देखने को मिलेंगे आपको। और जहां तक बात करें प्रॉफिट्स की तो लॉस है, loss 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 loss. पांच सालों से लॉस में बड़े बड़े लॉस कर रही है कंपनी। 2023 के पहले क्वार्टर में 45 करोड़ का लॉस, दूसरे क्वार्टर में 165 करोड़ का लॉस, तीसरे क्वार्टर में आप देख ही सकते हो 58 करोड़ का लॉस। तो लॉस तो हो रहा है कंपनी को, ठीक है। 200 करोड़ से ज़्यादा, 200 करोड़ का लॉस हो चुका, उससे ज़्यादा ही लॉस हो चुका है कंपनी को अब तक तीन क्वार्टर में। अभी एक क्वार्टर और बचा है। बजाज हिंदुस्तान अगर देखा जाए तो 100% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। देखो मैं मानता हूँ कि शुगर में आने वाले दौर में एक अच्छी खासी तेज़ी हमने देखी थी पास्ट में, फ्यूचर में भी हम देख सकते हैं, क्योंकि इथेनॉल एक बाई प्रोडक्ट होता है और जाहिर बात है उसकी डिमांड भी रहेगी आने वाले दौर में। लेकिन दिक्कत इस कंपनी की है ना, क्योंकि अगर मैं कंपनी स्पेसिफिक देखूं, सेक्टर अगर मैं सेक्टर स्पेसिफिक देखता हूं शुगर का अच्छा है, ठीक है, लेकिन कंपनी स्पेसिफिक प्रॉफिट नहीं कर रही है, लॉस में है, रेवेन्यू कम हो रहे हैं। दूसरी ओर प्रमोटर की सारी की सारी होल्डिंग गिरवी है, ऊपर से होल्डिंग है ही कम, 24.95% की होल्डिंग है, वो सारी की सारी गिरवी पड़ी हुई है। म्यूचुअल फंड के पास कुछ भी नहीं है। डोमेस्टिक में 15.27, कई सारे बैंक्स अटके हैं यहाँ पर, ठीक है, कई सारे बैंक्स अटके हैं यहाँ पर। और 15.27% की होल्डिंग है। एफ आई के पास 1.60% की होल्डिंग है। सबसे ज़्यादा है रिटेल इन्वेस्टर्स 42.56%, अदर्स के पास 15.62% है। अगर मैं कंपेयर भी करूँ ना तो रिटेल इन्वेस्टर्स पहले से ही यहाँ पर ज़्यादा क्वांटिटी में थे, इवन जून के बाद तो बढ़े हैं। अगर आप मार्च में देखोगे तो 37.44% की होल्डिंग थी मार्च में, दिसंबर आते आते 42 पर आ गए। हर कोई बिकवाली कर रहा है सिवाय रिटेल इन्वेस्टर्स के। इवन डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन की बात करें तो उनकी भी 21.54% की होल्डिंग थी, उनकी भी घट चुकी है यहाँ पर 15.27।
तो वही है कि बड़े फंड हाउस बेच रहे हैं, रिटेल इन्वेस्टर्स यहाँ पर धड़खल्ले से माल खरीदते नजर आ रहे हैं हमें। तो देखो, मैं उतना ज़्यादा बुलिश नहीं हूँ। नतीजे अगर इतने ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होते तो आज जो तेज़ी देखने को मिली थी बीच में तो वो कंटिन्यू रहती, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, टूटता हुआ हमें नज़र आया। और देखो, कंपनी अभी भी कर्जा है, कई सारी बैंकों का कर्जा है, चुकाना बाकी है, और क्या होता है कहना वो तो मुश्किल है, लेकिन हाँ, जिस तरीके से अदानी वाला मामला हो रहा है, बैंक सब ज़्यादा एक्टिव हो चुके हैं उन कंपनियों के ऊपर जिनका भैया बकाया बाकी है। बैंक लगातार प्रेशराइज करेंगे ऐसी कंपनियों को। और मैं यही कहूँगा आपसे कि बजाज हिंदुस्तान कर्जा तो है ही है, लेकिन साथ ही साथ सारी की सारी होल्डिंग भी गिरवी पड़ी हुई है, तो नया डेट उठाने से पहले भी दो बार सोचना पड़ेगा इनको। तो अभी के लिए मैं उतना ज़्यादा बुलिश नहीं हूँ इसके ऊपर, बल्कि मैं यही कहूँगा कि अवॉइड करिए, जल्दबाजी मत करिएगा यहाँ पर खरीदारी को लेकर, क्योंकि आप देख सकते हैं कि पहले भी ये टूटा है और मुझे लगता है कि आगे भी आपको टूटता हुआ नजर आ सकता है। हालांकि एक बहुत बड़ा राइज हमने देखा ज़रूर यहाँ पर, अगर आप 3 साल का ग्राफ देखो तो 122% का ग्रोथ भी है। आप देखिए दो ढाई रुपये से 23 रुपये तक गया था ये, लेकिन बाद में गिरता हुआ नजर आया। हाई प्राइस पे कभी नहीं खरीदना चाहिए, लो प्राइस पर रिस्क ले सकते हो, लेकिन अभी मेरे हिसाब से उतना ज़्यादा रिस्क भी नहीं लेना चाहिए, वो भी ऐसे बाज़ार में जब ऑलरेडी बाज़ार दिक्कत में है और अच्छी अच्छी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी अगर आपको सस्ते दाम पर मिल रही है तो उन कंपनियों के शेयर में नहीं खरीदारी करनी चाहिए जो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों में है, दिक्कतें झेल रहे हैं। तो ना, तो ओवरऑल इतना ही कहूँगा, खरीदारी करी है तो अगर यहाँ से कोई उछाल मिलता है तो एग्जिट करने के बारे में सोचें, और फ्रेश बाइंग की तो भैया बिल्कुल भी मेरी तरफ से रिकमेंडेशन नहीं है। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा, पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Bajaj Hindusthan Sugar के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.